तो दोस्तों आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनको अपना राशन कार्ड बनवाना होगा या उनका राशन कार्ड रिजेक्ट हो गया होगा तो उन्होंने दोबारा अप्लाई करवाया होगा या किसी कारण से कोई प्रॉब्लम हुई होगी तो उन्होंने दोबारा राशन कार्ड के लिए अप्लाई किया होगा, तो उनको ऑनलाइन एक इस तरीके का एक फॉर्म मिला होगा जो आपके राशन कार्ड का ऑनलाइन फॉर्म होता है। अब हम लोग क्या करते हैं, इस राशन कार्ड को ऑनलाइन करवाने के बाद इसको सबमिट कर देते हैं हम किसी भी डिपार्टमेंट में जो कि खाद्य विभाग का है, जो राशन कार्ड का होता है। अब वहाँ पर हमें टाइम पीरियड दिया जाता है कि भाई तीन महीने बाद या चार महीने बाद आपका राशन कार्ड बन जाएगा। लेकिन यार मन को संतुष्टि नहीं होती, हम ये चाहते हैं कि हम ऑनलाइन ये देख पाएँ कि भाई हमारा राशन कार्ड अभी बना है या नहीं बना है, तो उसको हम ऑनलाइन कैसे चेक कर सकते हैं, आज हम दोस्तों यही बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर हमें राशन कार्ड को चेक करना है कि भाई हमारा राशन कार्ड कहाँ तक पहुँचा है, कितना बन गया, अभी कितना टाइम और लगेगा, तो इन सब चीज़ों की जानकारी हम लोग आज की इस वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले आपको जाना है अपने किसी भी एक ब्राउजर पे, तो कोई भी एक ब्राउजर आपको खोल लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक अपने पास एक ब्राउजर को ओपन कर लिया है जो हमारा क्रोम ब्राउजर है। तो गूगल पे आने के बाद यहाँ पे आपको लिखना है एफ सी एस और एंटर कर देना है। जैसे आप एफ सी एस लिखेंगे यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा खाद्य एवं रसद विभाग F C S dot U P dot G O V dot in. यहाँ पे लिख रहा होगा राशन कार्ड, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके का राशन कार्ड के यहाँ पे पोर्टल खुल जाएगा। ये एक ऐड आ रहा है, इसको आपको यहाँ पर बंद कर देना है। अब आपको यही चेक करना है कि हमने जो राशन कार्ड के लिए यहाँ पर आवेदन किया है ये हमारा राशन कार्ड बना है नहीं बना है, या अभी इसमें टाइम लगेगा, और टाइम लगेगा तो कितना टाइम समथिंग हमें और मानना चाहिए कि भाई हाँ हमारा ये राशन कार्ड बना है कि नहीं बना। अब देखिए सबसे पहले आपको एक चीज़ चाहिए, जो आपने ये फॉर्म भरवाया है इसको भरवाते समय आपने एक मोबाइल नंबर दिया होगा, वो मोबाइल नंबर आपके पास मौजूद होना चाहिए और वो सिम चालू होनी चाहिए। अगर वो सिम चालू नहीं होगी तो ये काम नहीं करेगा, क्योंकि अब आपको राशन कार्ड की जो स्थिति जाननी है तो उसके लिए आपके पास राशन कार्ड में जो मोबाइल नंबर आपने ऐड करवाया है वो आपके पास होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे हमारे सामने नीचे एक ऑप्शन आ रहा है राशन कार्ड आवेदन की स्थिति, राशन कार्ड आवेदन की स्थिति, इस पर हम क्लिक करते हैं। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपके सामने एक ऑप्शन आएगा राशन कार्ड आवेदन की स्थिति। अब यहाँ पर आपके सामने लिख रहा है संदर्भ ID and ration card ration ID, तो यहाँ पे आपको राशन आईडी लिखनी है। यहाँ पे कैप्चर कोड लिख रहा है, यहाँ पे आपको कैप्चर कोड लिख रहा है और आवेदन की स्थिति हेतु ओटीपी प्राप्त करें, जो भी आपने मोबाइल नंबर डाल रखा है। एक जनवरी 2022 के उपरांत किए गए सभी आवेदनों की स्थिति देख सकते हैं और राशन कार्ड की पंजीकृत मोबाइल संख्या पर ओटीपी प्राप्त होगा। ठीक है, तो यानी एक जनवरी 2022 के बाद आपने जितने भी राशन कार्ड यहाँ बनवाए हैं उन सब की स्थिति आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो अब हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे आपसे मांग रहा है संदर्भ आईडी या राशन आईडी। अब ये संदर्भ आईडी या राशन आईडी जैसे आप बनवाएंगे तो ऊपर की तरफ आपके पास एक नंबर होगा जिस पर लिख रहा है योर ट्रांजैक्शन आईडी, तो ये वाला नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है और उसके बाद आपको ओटीपी डालना है और आवेदन की स्थिति ओटीपी प्राप्त करने पर क्लिक करना है। तो चलिए मैं यहाँ फटाफट से ना अपना जो मेरे राशन कार्ड पर नंबर है वो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे अपने राशन कार्ड का नंबर डाल दिया है। अब यहाँ पे हम ओटीपी डाल देते हैं, तो five double seven two five three ये हमने डाल दिया और सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। जैसे आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल पर एक ओटीपी प्राप्त होगा आपको।
तो हम यहाँ से क्लिक कर देते हैं। तो देखिए ओटीपी मुझे प्राप्त हो चुका है, मैंने अपना ओटीपी नंबर यहाँ डाल दिया और मैं यहाँ पे ओटीपी वेरीफाई पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे आप ओटीपी वेरीफाई पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। जो भी आपका राशन आईडी है वो आपके पास आ जाएगी, आपने आवेदन की तारीख आ जाएगी, जिसके नाम से आपने आवेदन किया है वो यहाँ लिख रहा होगा, मोबाइल नंबर लिख रहा होगा, जो भी आपने राशन कार्ड डीलर का नाम सेलेक्ट किया है वो यहाँ पे आ रहा होगा, जिला आपका कौन सा है वो आ जाएगा और जितने भी आपने मेंबर डाले हैं वो सारे सारे मेंबर आपके सामने आ जाएंगे। मैंने स्क्रीन ब्लर कर रखी है क्योंकि आपके पास पर्सनल इन्फॉर्मेशन नहीं जानी चाहिए। इसके बाद अब हमें ये देखना है कि भाई हमारे राशन कार्ड की जो स्थिति है वो कैसी है, अब ये राशन कार्ड कब तक बन के आ जाएगा। अब राशन कार्ड की स्थिति देखनी है आपको तो यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन मिलेगा आपको वितरित जानकारी, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है तो यहाँ पे आपको दिखाएगा, देखिए आवेदन प्राप्त हुआ, आपको किस तारीख को आवेदन प्राप्त हुआ था आवेदन, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्रमांक है, वितरण है, आवेदन की स्थिति है, तिथि है और टिप्पणी है। ये चार चरण में होता है जिससे आपका राशन कार्ड बनके कंप्लीट होता है। तो देखिए आवेदन प्राप्त हुआ, पहला हमारा जो स्टेप है वो सफलतापूर्वक आवेदन किया गया है, ये पंद्रह बारह दो हज़ार तेईस को आठ बज के पचास मिनट पर शाम को किया गया है। इसके बाद राज्य स्तर आधार डुप्लीकेट, आधार कार्ड सत्यापित हो गया है हमारा, जो हमारे पास सोलह बारह दो हज़ार तीन को बारह बज के इतने मिनट पर हो गया है। अब यहाँ पर जिला पूर्ति अधिकारी अभी आवेदन निलंबित है, इन्होंने अभी इसकी रिपोर्ट यहाँ पर नहीं डाली है। अगर ये यहाँ पर रिपोर्ट डाल देंगे तो पूर्ति निरीक्षण करेगा, वो भी आवेदन की स्थिति अभी निलंबित है क्योंकि ये भी अभी नहीं डालेंगे। अब ये जब स्टेप पूरे हो जाएंगे तो देखिए आवेदन प्राप्त हुआ, राज्य स्तर आधार डुप्लीकेसी ये हमारा क्लियर हो गया, जिला पूर्ति अधिकारी ये भी क्लियर होना है, पूर्ति निरीक्षक ये भी अभी हमारा क्लियर होना है। उसके बाद नया राशन कार्ड जारी कर दिया गया है, ये यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा और हम यहाँ से क्लिक करके अपने आधार कार्ड को डाउनलोड करके अपने राशन कार्ड डीलर से अपना राशन प्राप्त कर पाएंगे। तो I hope दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आपने एक नए राशन कार्ड के लिए आवेदन किया है और उस राशन कार्ड की अभी तक कोई स्थिति आपको समझ में नहीं आ रही है कि यार दो महीने हो गए, तीन महीने हो गए, हमारा राशन कार्ड अभी तक बना है कि नहीं बना है, तो ये हम ईजिली अपने कंप्यूटर या लैपटॉप या मोबाइल की मदद से ईजिली जानकारी ले सकते हैं कि हाँ भाई हमारा राशन कार्ड बन चुका है या नहीं बना है। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको समझ में आ गई हो और वीडियो से आपको फायदा मिल गया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपको और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो इस चैनल पर मिल सके। तो चलिए हम आपसे मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। आज के लिए इतना ही, नमस्कार दोस्तों।